Hello everyone, welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम ग्रुपिंग ऑफ आइडेंटिकल इमेज या grouping of identical figure के क्वेश्चन करेंगे जो रेलवे के एग्ज़ाम में पहले पूछे जा चुके हैं। ये प्रैक्टिस सेट वन है, ठीक है। तो ग्रुपिंग ऑफ आइडेंटिकल इमेज क्या होती है? देखिए, इस टाइप के क्वेश्चन में हम तीन तीन के या दो दो की जो फिगर हैं उनका एक एक ग्रुप बनाते हैं जो देखने में सिमिलर हैं, ठीक है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। अब देखिए, फिगर जो पहला है और दूसरा है और आठवां है, आप देख रहे होंगे कि ट्रायंगल और स्क्वायर और सर्कल के अंदर दो ब्लैक डॉट लगी हुई हैं, ठीक है ना। ये दो ब्लैक हैं तो ये लगभग एक जैसे ग्रुप हैं, ठीक है ना। ये ये एक जैसी आकृति है तो इनका एक ग्रुप बन सकता है एक दो और आठ। तो आप ऑप्शन बी में देखिए एक दो आठ का ग्रुप दिया गया है। इसके अलावा आप देखिए तीसरा फिगर, तीसरा फिगर, पांचवा फिगर और छठा फिगर। तीसरा, पांचवा और छठे में क्या कॉमन है? देखिए इसमें जो फिगर को चार भागों में बांटा गया है, ठीक है ना। किस किस लाइन से? वर्टिकल लाइन से और हॉरिजॉन्टल लाइन से, वर्टिकल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन से, वर्टिकल लाइन और हॉरिजॉन्टल लाइन से। तो तीन, पाँच और छः का एक ग्रुप बन गया, तो बचे कौन से? चार, सात और नौ। तो option B is the right answer. काफ़ी इजी क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन करते हैं। देखिए यहाँ पे तीसरे फिगर में देखिए एक स्क्वायर और एक स्क्वायर दोनों एक जैसे हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। अब छठे फिगर को देखिए, एक सर्कल और दूसरा सर्कल एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं, और सातवें भी में भी ऐसा ही है, दोनों एक जैसी शेप हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं। तो तीन, छः और सात का देखिए किसमें ग्रुप है, तीन, छः और सात। तीन, छः और सात का ग्रुप किसी और में नहीं है, तो हमें और चेक करने की जरूरत नहीं है। बी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फर्स्ट जो आकृति है दो लाइनों से बनी हुई है, ठीक है, और दूसरी जो आकृति है वो भी दो लाइनों से बनी हुई है, और तीसरी भी दो लाइनों से है, तो इसका एक ग्रुप बन सकता है एक दो तीन, एक दो तीन, ठीक है ना। वैसे एक दो तीन बी में ही है तो बी हमारा सही आंसर है। और भी चेक कर लेते हैं, ठीक है, चार पाँच छः का भी चेक कर, करते हैं। चौथा फिगर जो है तीन लाइनों से बना हुआ है, ठीक है, पांचवा फिगर तीन लाइनों से बना हुआ है, छठा फिगर भी तीन लाइनों से बना हुआ है, तो दूसरा ग्रुप क्या हो गया, चार पाँच छः का हो गया, और सात आठ नौ बच गए तो इसका भी तीसरा ग्रुप रहेगा। तो B option is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अब ग्रुप कितने कितने फिगरों के बनाए हैं आप देखिए, ऑप्शन से देख सकते हो, दो दो फिगर के बनाए गए हैं, ठीक है। तो एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति बनी हुई है और उसको वर्टिकल लाइन से काटा गया है। तीन का और छः का ग्रुप बन गया, ठीक है। तो तीन और छः देखिए, तीन और छः सिर्फ बी ऑप्शन में है, तो बी हमारा सही आंसर है। और भी देख लेते हैं, सर्कल के अंदर सर्कल है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल है, तो एक और चार का ही बन गया। बचा क्या, दो और पाँच, जिसमें शेप को चार बराबर भागों में बांटा गया है। ये चार भाग हो गए और इसके भी चार भाग हैं, ठीक है ना। तो B option is the right answer. Next question करते हैं। एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति है और उसको वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन से काटा गया है। ये दूसरा और अब पांचवा फिगर देखिए, पांचवा भी ऐसा ही है, एक शेप के अंदर दूसरी शेप बनी हुई है जिसको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन से काटा गया है। नौवें का भी सेम शेप है, एक आकृति के अंदर दूसरी आकृति है जिसको हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन से काटा गया है। तो तीन, पाँच और नौ का ग्रुप देखिए किसमें है, तीन पाँच ना सॉरी दो पाँच और नौ, दो पाँच और नौ किसमें है, इसमें नहीं है, इसमें है, ठीक है ना, बी बी ऑप्शन में। तो अब बचा क्या है, एक चार और आठ का चेक करते हैं। एक, एक में क्या है, एक शेप के अंदर दूसरी शेप है, यानी ट्रायंगल के अंदर सर्कल है, उसको काटा गया है इस टाइप से, ठीक है, क्रॉस की तरह काटा गया है। चौथे में देखिए ट्रायंगल के अंदर स्क्वायर है, उसको काटा गया है इस टाइप से क्रॉस की फॉर्म में, ठीक है ना। और आठवें में भी ऐसा ही है, ट्रायंगल के अंदर ट्रायंगल है, क्रॉस की तरह उन्हें काटा गया है, ठीक है। तो एक चार आठ का एक ग्रुप बन गया, बचा कौन सा, तीन छः और सात, ठीक है। तो option B is the right answer. Next question करते हैं, दो दो के ग्रुप बनाने हैं। देखिए आप सबसे पहले ट्रायंगल को देखिए, ट्रायंगल एक सिंगल आकृति है और छठे को देखिए, ये है वर्ग यानी स्क्वायर, ये भी एक सिंगल आकृति है, तो तीन और छः का बन गया। तो तीन और छः किसमें है, तीन और छः है कहीं पे, एक तीन और छः नहीं है, तो शायद ऑप्शन में कुछ मिस्टेक होगा, तो हम लिख लेते हैं तीन और छः का एक ग्रुप बन गया। अब एक आकृति के बाहर दूसरी छोटी सी आकृति बनी हुई है, तो पहला और पांचवें का बन गया, एक और पाँच का ग्रुप बन गया, ठीक है ना। और एक शेप के अंदर दूसरी शेप है, ठीक है ना, तो ये ऐसा चौथे में भी है, एक शेप के अंदर दूसरी शेप है, ठीक है ना, तो दो और चार का बन गया, ठीक है ना। ये ऑप्शन में थोड़ी मिस्टेक होगी, चलो हमें उससे क्या है, हमें समझने से मतलब है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले देखिए आकृति को चार भागों में बांटा गया है। तीसरे फिगर को देखिए, चौथे को देखिए और नौवें को देखिए। तो पहला ग्रुप कौन सा बना, तीन चार नौ का। तीन चार नौ किस किस में है, सिर्फ पहले ऑप्शन में है, तो हमारा ए ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, फिगर के अंदर छोटा फिगर ढूंढते हैं। चौथे में देखिए सर्कल के अंदर छोटा सर्कल, छठे में देखिए स्क्वायर के अंदर छोटा स्क्वायर, तो चार और छः का ग्रुप बन गया। चार और छः दो में है, ए में भी है और बी में भी है, तो सी और डी तो गलत हो गए। अब ए और बी में और भी चेक करते हैं, एक और पाँच, एक और पाँच, ये ए और बी दोनों एक जैसे हैं भाई, एक ठीक है, ए मान लो या बी, ये प्रिंटिंग मिस्टेक हुई होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, सॉरी थैंक यू।